दोस्तों, Ayodhya में प्रभु श्री राम को अपना स्थान पाने के लिए लगभग 500 वर्षों का इंतजार करना पड़ा। अंग्रेजों के शासन के बाद भारत में जो Congress नीति की सरकार बनी और जिसने अधिकतर समय तक देश में शासन किया, उसने कभी इस बात की जहमत ही नहीं उठाई कि देश में Ayodhya जी में प्रभु श्री राम को सही स्थान मिले। Congress ने लगातार राम काज में अड़चन ज़्यादा पैदा की, सहयोग कम ही किया है। Congress ने कोर्ट में दिग्गज वकीलों की फौज सी खड़ी कर दी राम पर सवाल खड़े करने के लिए। वहीं Ram Mandir के उद्घाटन और Pran Pratishtha कार्यक्रम में भी Congress शामिल नहीं हुई, लेकिन राम काज करीबे को आतुर प्रभु श्री राम के परम भक्त PM Modi ने राम को वो स्थान दिलाया इस देश में जिसके वो हकदार थे। लेकिन आज PM Modi ने उन लोगों को भी आड़े हाथों लिया जो अपनी तुष्टिकरण की राजनीति को चमकाने के लिए हमेशा से देश के लोगों को भ्रमित करने में लगे रहे कि अगर Ram Mandir का उद्घाटन हुआ तो देश के भीतर आग लग जाएगी। लेकिन शांति से राम काज आज पूरा हुआ। PM Modi ने उन लोगों को आंख तो दिखा ही दी जो लोग विरोध कर रहे थे। वहीं PM Modi ने एक बड़ा ऐलान भी कर दिया जिससे विपक्ष की चिंता और बढ़ गई होगी। विपक्ष सोचने पर मजबूर हो गया होगा कि PM Modi कैसे देश के लिए दिन रात काम करते हैं। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। Ayodhya में Ram Lalla की Pran Pratishtha और पूजा अर्चना करने के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने विपक्ष को एक्सपोज कर दिया। PM Modi ने कहा कि एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि Ram Mandir बना तो आग लग जाएगी। ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए। Ram Lalla के इस मंदिर का निर्माण भारतीय समाज की शांति, धैर्य और आपसी सद्भाव समन्वय का प्रतीक है। Ram Mandir से कार्यक्रम को संबोधित करते हुए PM Modi ने कहा कि हम देख रहे हैं कि Ram Mandir का निर्माण किसी आग को नहीं बल्कि ऊर्जा को जन्म दे रहा है। Ram Mandir समाज के हर वर्ग को उज्जवल भविष्य के पथ पर प्रेरणा लेकर आया है। मैं आज उन लोगों से आह्वान करूंगा कि आइए आप महसूस कीजिए और सोच पर पुनर्विचार कीजिए कि राम आग नहीं है, ऊर्जा है। राम विवाद नहीं है, राम समाधान है। राम सिर्फ हमारे नहीं है, राम सबके हैं। राम वर्तमान ही नहीं बल्कि राम अनंत काल है। वहीं Ram Mandir के शुभ कार्य में लगे मजदूरों से मुलाकात की PM Modi ने श्रमजीवियों पर पुष्प वर्षा की। वहीं Ayodhya से लौटते ही PM Modi ने बड़ा ऐलान कर दिया है। PM Modi ने कहा है कि Ayodhya से लौटने के बाद मैंने पहला निर्णय लिया है कि हमारी सरकार एक करोड़ घरों पर रूफ टॉप सोलर पैनल लगाने के लक्ष्य के साथ प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना प्रारंभ करेगी। PM Modi ने कहा कि इससे गरीब और मध्यम वर्ग का बिजली बिल तो कम होगा ही, साथ ही भारत ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर भी बनेगा। मतलब PM Modi हिंदुत्व के साथ विकास को नहीं भूलते हैं। लोकसभा चुनाव से पहले एक करोड़ घरों पर रूफटॉप सोलर पैनल लगाने का ऐलान कर PM Modi ने विपक्ष को दिखा दिया है कि वो देश के लोगों के लिए दिन रात काम करते रहते हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।